क्या आप भी अपने बालों को लंबा और घना बनाना चाहते हैं लेकिन ज़ड़ते बालों की विज़े से बहुत ज़्यादा परिशान है हेर फॉल की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा देखने को मिल रही है और इसके लिए आप महंगे महंगे शैंपू और बहुत सारे प्रोड़क्ट्स पर खर्श कर चुके हैं लेकिन आपको मनचाहा रिजल्ट अगर देखने को नहीं मिल रहा है तो आपको परिशान होने की नहीं है आज की इस वीडियो में मैं आपको ऐसी होम रेमेडी और आसान सी रेमेडी बताने वाली हूं जिसकी हेल्प से ना केवल आप अपने बालों को जढ़ने से रोक सकते हैं बलकि आप अपने बालों को लंबा घना और सुन्दर बना सकते हैं साथ में आपके बाल हेल् करेगा तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं आगे बढ़ने से पहले एक छोटी से रिक्वेस्ट है अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है और हेलफुल लगती है तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा तो इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले हम अलोवेरा के साइड वाले पार्ट को निकाल देंगे उसके बाद हम बीट से इसका चिलका हटाके इसके अंदर का जितना भी जेल है वो हम निकाल लेंगे तो मैं आपको यहाँ पर ये सजेच्ट करूँगी कि आप नैचरल अलोवेरा का ही यूज करें वैसे तो मा नहीं है 局शी बहुत बटकुशल्से में दो देखने को मिलेगा इसलिए aloe vera का plant अब जरूर लगाएं अपने घर में हाँ इसका gel निकालने में थोड़ी सी ज़्यादा मेहनत लगती है और market से जो लाते हैं वो हम directly use कर लेते हैं लेकिन आपको फायदा भी उससे ज़्यादा देखने को मिलेगा तो यहाँ पर मैं एक एक करके मैं इसके उपर का जो छिलका है लेयर है वो मैं हटा रही हूँ और इसके अंदर का जितना भी gel है मैं निकाल लूँगी तो मैंने यहाँ पर दो leaf लिये थे aloe vera के तो मैं थोड़ा ज्यादा extra बनाती हूँ क्योंकि मैं इसका skin पे भी यूज करती हूँ तो आप भी जब भी aloe vera gel बनाए घर पे तो आप थोड़ा extra बनाके रख सकते हैं फ्रिज में और इसका आप 7 दिन तक लगभग यूज कर सकते हैं तो एक spoon की help से हमें कुछ इस तरीके से aloe vera में से gel हमें निकाल लेना है इसका gel यह बहुत ही जादा फिसलता है क्योंकि यह बहुत ही jelly texture का होता है और slippery होता है लेकिन फिर भी इसे निकाल सकते हैं हम आसानी से तो कुछ इस तरीके से आपको निकाल लेना है और इसके बाद हमें इसको grind कर लेना है mixer jar में वैसे तो आप ऐसे भी use कर सकते हैं इसके gel को बिना grind किये लेकिन अगर आप इसको grind कर लेते हैं तो use करना थोड़ा easy हो जाता है वैसे तो इसे blend करने में बहुत जादा time लगेगा इससे अच्छा है कि आप grind कर लो इसके gel को उसके बाद आप use करो तो अभी मैं बताने वाली हूँ आपको कि इस gel को हमें किस तरीके से और किस चीज में mix करके अपने बालों में apply करना है तो वीडियो को end तक देखिएगा बिना skip किये ताकि कोई भी important point जो है miss ना हो अगर आप regularly aloe vera gel का अपने बालों में use करते हैं तो इससे बालों की चमक लोटती है बाल मजबूत होते हैं और यहां पर आप देख सकते हैं मैंने एक jar ले लिया है और इसमें मैं डाल दूँगी और आप भी कोशिस करें कि जिस jar में आप डाल रहे हैं यह gel वो उसमें कोई आपने मसाला या lesson या मिर्च आपने उसमें grind ना किया हो jar बिल्कुल clean होना चाहिए तो यहां पर मैं आपको दिखाती हूँ कि इसे grind करने के बाद यह कैसा दिखता है और आप वीडियो को बिना skip के वे देखेगा वरना आप अगर miss कर देंगे तो फिर आप comment section में पूछते हैं इसे अच्छा है कि वीडियो को आप end तक देखें तो यहां पर आप देख सकते हैं कि यह grind करने के बाद कुछ इस तरीके से देखता है और यह भी आपको इसमें बहुत जादा जहाग देखने को मिल रहा होगा लेकिन कुछ देर में यह जहाग हट जाएगा गायब हो जाए तो हमें इस जेल का उसी तेल में यूज करना है जो भी आप तेल यूज करते हैं वो आप यूज करेंगे इसमें मैंने यहां पर एक बोल ले लिया है और यहां पर मैं लेने जारी हूँ सबसे पहले ऐलोवेरा जेल तो यहां पर मैं तीन से चार चमज के करीब मैं ऐलोवेर जालूंगी तो मैं आपको फिर से बताना चाहती हूँ कि आप अपने length के according आपकी जितनी भी hair length है उसके according आप तेल ले लेंगे तो आप जितनी मातरा में तेल लेंगे उतनी ही मातरा में आपको aloe vera gel ले लेना है ठीक है आपको इसके बाद अच्छे से इसे mix कर लेना है इसे आप थोड़ी देर में देखेंगे थोड़ा सा आप time देगे इसे अच्छे से mix कर लीजिए ताकि तेल और जेल आपस में अच्छे से मिल जाए mix हो जाए और उसके बाद हम कुछ देल के लिए हम ऐसी ही छोड़ देंगे तो अब मैं बताती हूँ कि आपको इसका use कैसे करना है तो मैं आपको यहाँ पर दिखाने की कोशिश कर रही हूँ कि जो जेल के ऊपर जाग था वो बहुत ही आसानी से हट रहा है और जेल हमें दिख रहा होगा तो मैं आपको बताने वाली थी कि इसे कैसे और कब use करना है तो आपको इसे या तो शैंपू करने के तीन चार घंटे पहले आप इसे अपने बालों में apply कर सकते हैं नॉर्मली मसाज करते हुए जैसे आप hair oil आप अपने बालों में apply करते हैं वैसे या फिर आप एक दिन पहले रात को आप इसका use कर सकते हैं तो मैं यहाँ पर tail all डार रही हूँ क्योंकि उसमें मुझे ऐसा लग रहा था कि tail कम है मेरे बालों के length के according तो इसमें मैंने और tail add किया था तो इसे आप चाहें तो एक दिन पहले आप रात में use कर लें या फिर अगले दिन आप use कर सकते हैं शैंपू करने के पहले तो यहाँ पर अच्छे से mix कर रही हूँ मैं आपको भी अच्छे से mix करना है इसे और फिर अपने बालों में apply करना है तो aloe vera gel का हम बहुत पहले से use करते आ रहे हैं as a medicine और इसका इस्तिमाल skin care से लेकर hair care में भी काफी ज्यादा popular है अगर आप बालों की समस्या से परिशान हैं तो कई समस्याओं को aloe vera ठेक करता है अगर आपके सिर में dandruff है या फिर आपके बालों की जड़ों में हमेसा खुजली अगर होती रहती है तो आप aloe vera gel का भी सिर्फ इस्तिमाल कर सकते हैं लेकिन आप अगर तेल में डालके इ करता है और आपके बालों को सॉफ्ट शाइनी और हेल्दी बनाता है तो इसमें भरपूर मात्रा में विटमिन सी और ई और आपकी बालों को ग्रोथ को बढ़ाने का काम करता है मैं भी अपने बालों में aloe vera gel का regular basis पे यूज़ करती रहती हूं सिर्फ बालों में नहीं बलक ज्यादा helpful है और एक बार आप ये remedy भी जरूर ट्राइ करना आपको definitely result देखने को मिलेगा और अगर result देखने को मिलता है तो आप जरूर से जरूर इस वीडियो के नीचे comment में आकर comment कीजेगा ताकि औरों को भी help मिल सके तो आई होब ये वीडियो आपके लीज जरूर helpful रही होगी अगर ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा सब्सक्राइब कीजिएगा और नोटिफिकेशन बैल को जरूर ओन कीजिएगा ताकि आने वाली हर एक वीडियो से आप अपडेट होते रहें तो मैं मिलूंगी आपसे नेक एक टाकि पालि।